Hello everyone, a very warm welcome to V K B Special and I'm Meenakshi, your host for the show. आज हम किस पर बात करने वाले हैं, किस मुद्दे पर बात करने वाले हैं? वेल, आज हम लोग बात करने वाले हैं एथलेटिक्स एंड sports की, जो देखा जाता है आज की तारीख में बहुत इम्पॉर्टेंट है। वैसे तो सदियों से ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, लेकिन आज की जनरेशन और सिनेरियो में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कई ऐसी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में आई हैं जिसने इसका महत्व और बढ़ा दिया है। Athletics and sports, healthy mind in a healthy body as we say is today's need. और आज हमारे साथ कौन है? आज हमारे साथ हैं the former international athlete who is director sports and physical education Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur university जिसे हम कहते हैं, एंड इसके साथ साथ he is a senior joint secretary Maharashtra Athletics Association and Nagpur District Olympic Athletic Association, doctor Sharad Suryavanshi. Doctor Sharad, welcome to our studio and welcome to our show.
नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
Doctor Sharad, international athlete रहे हैं आप। मैं आपको उस ज़माने में ले चलूँगी जब आपने शुरुआत की थी, पर सबसे पहले एथलेटिक्स आपके लिए क्या है?
एथलेटिक तो मेरा पैशन है और बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि जिनको जो पैशन है उनका वही उनका जॉब होता है या वही उनका करियर होता है।
Actually yes.
तो मेरे साथ के कई मेरे दोस्त हैं जो एथलीट में मेरे साथ में थे या कुछ लोग मेरे आगे भी थे, परंतु अभी वो एथलेटिक्स या sports से अटैच नहीं है।
Hmm hmm right.
हालांकि उनको sports कोटा में जॉब लगी है, अलग जगह पे वो काम कर रहे हैं, अच्छे ओहदे पे भी है, परंतु वो पैशन मेंटेन नहीं कर पाए।
hmm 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 very
पर मैं खुद को लकी समझता हूँ कि मेरा पैशन भी वही है, मेरा काम भी वही है, मेरा करियर भी वही है, सारा चीज़ मेरे को एक साथ करने को मिल रहा है, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है और मैं खुद को भाग्यवान महसूस समझता हूँ।
जी। <laughs> बचपन से आ, क्या आपको इन सारी चीज़ों में शौक था? क्योंकि जब बच्चे होते हैं तो हमेशा उनसे पूछा जाता है बड़े होके क्या करना चाहते हो। आपके लिए क्या बचपन से ये पैशन रहा है?
नहीं, मेरा तो एकदम ना उल्टा स्टोरी है।
अच्छा।
एक्चुअली ऐसा था, हम sports साइकोलॉजी पढ़ते हैं यूनिवर्सिटीज़ और बाकी जगह, तो एक ना निगेटिव मोटिवेशन यह विषय होता है।
हम्म जी। हम्म। ओके। हाँ हाँ।
तो मैं समझता हूँ कि मेरे लाइफ में जितना जितना आगे मैं यहाँ तक आया हूँ, तो हर कहीं ना कहीं टप्पे पे या हर कहीं ना कहीं पड़ाव पे ना निगेटिव मोटिवेशन मुझे और और आगे लेके गया।
हम्म जी। ओके।
हालांकि मैं sports में आऊँगा, मेरे जो स्कूल के दोस्त थे वो कभी सोच नहीं पाए होंगे कि मैं sports में करियर करके आज डायरेक्टर sports नागपुर यूनिवर्सिटी हूँ।
हम्म। राइट।
क्योंकि मैं जब स्कूल में था तो एकदम शाय नेचर का, जिसे लोग आते जाते मारा करते थे।
हम्म। अच्छा। ओहो।
आ, हम लोग जिला परिषद के स्कूल में पढ़े हैं, आमगांव गोंदिया इस साइड में, तो ग्रामीण इलाका था उस समय में।
जी जी। हाँ हाँ।
आ, बाकी कुछ sports में अच्छे बच्चे थे या फिर थोड़ा और भी, तो हम पढ़ाई में ठीक ठाक थे, मीन्स थोड़ा तीन चार जन में, पहले तीन चार जन में आते आया करते थे, परंतु sports में करियर करेंगे ऐसा नहीं था।
हम्म। राइट। हम्म
और तब मैं बहुत शाय नेचर का था, पर मुझे बड़ा गिल्टी फील होता था कि मैं ये सब लोग मुझे तकलीफ देते या ये सब ऐसा ये होता है।
हम्म। जी।
तो मेरे मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ रहती थी।
हम्म।
दूसरा ऐसा होता था कि हमारे एक sports टीचर हुआ करते थे स्कूल के, वो वो चाहते थे, यानी अभी मुझे लगता है उनके एंगल से कि वो चाहते थे कि मैं मेरे पर्सनालिटी में टफ बनूँ, थोड़ा सा रफ टफ रहूँ, समाज के सामने जो चीज़ें उनको फेस कर पाऊँ।
हम्म। जी। जी। हम्म। रफ टफ है। हम्म। राइट।
तो पर मुझे तब उनका गलत लगता था, पर आज मुझे सही लगता है।
जी।
वो क्या करते थे कि हमारे स्कूल में एक पहलवान हुआ करता था, हालांकि उसका कोई स्टैंडर्ड नहीं था, वो तो शायद वो तालुका वगैरह में फर्स्ट आया करता होगा, एक आध बार डिस्ट्रिक्ट वगैरह खेला होगा, पर हमारे स्कूल का वो पहलवान था।
हाँ। ओके। हाँ हाँ।
तो जब भी sports का पीरियड लगता था तो सर मेरी उसकी कुश्ती लगाया करते थे और वो मुझे पटक पटक के वो मैदान, मैंने वहाँ था तब मैट वगैरह नहीं था, था गाँव में, तो और वो मार लगने से ज़्यादा ना मुझे गिल्टी फील होता था कि वो सब लोग मुझे हंसते थे और पर सर नहीं हंसते थे।
अच्छा। <laughs> हाँ हाँ। राइट।
तो पर मुझे सर का भी चीड़ आता था कि सर ऐसा क्यों करते हैं, पर मुझे लगता था कि मुझे डोमिनेट करने के लिए कर रहे हैं, पर शायद लगता है कि सर सही थे, तो उन्होंने सही किया था।
ऐसा क्यों कर रहे हैं? <chuckles>
फिर धीरे धीरे मेरे मन में आया कि नहीं, इस टाइप से हम लोग ने नहीं रहना चाहिए, तो पढ़ाई तो ठीक है पर साथ साथ खेल और बाकी सारी चीज़ें दुनियादारी की वो सब सीखना चाहिए। और मुझे लगता है कि वही एक जो पड़ाव था मोटिवेशन का, मैं मुझे मुझे फिर sports और फिटनेस इन सारी चीज़ों की तरफ खींच के लाया।
जी। किस खेल ने सबसे पहले आकर्षित किया आपको और इंटरेस्ट जगाया आपको?
नहीं, आ, आप जो बोल रहे थे ना, उसी स्कूल के दौरान हमारे स्कूल का एक मीट हो, होता था।
<chuckles> हाँ हाँ। हाँ हाँ।
हालांकि हमारा जो स्कूल था नूतन विद्यालय गोंदिया, मैं उसको कभी भूल नहीं पाऊंगा।
जी।
उस ज़माने में हमारी स्कूल शहर की दो नंबर की अच्छी स्कूल थी, परंतु हमारी स्कूल ऐसी थी कि गरीब तबके के लोग आते थे और मैं और मेरा भाई हम दोनों के पास ही साइकिल थी और हम दोनों के पास ही पैरों में चप्पल हुआ करती थी।
अच्छा। हाँ। ओके। अच्छा।
तो इस टाइप का हमारा था, पर पढ़ाई में ठीक ठाक था।
हम्म हम्म।
तो उनका हमारा गैदरिंग हुआ, उसमें sports डे में एक लंबी कूद की प्रतियोगिता हुई और एक हुई थी पचास मीटर दौड़ की प्रतियोगिता।
हम्म। अच्छा।
तो सर ने, वही सर जो मुझे कुश्ती में खिलाते थे, उन्होंने बोला कि आप वो दौड़ में हिस्सा लो, ज़बरदस्ती वाला।
हाँ। पार्टिसिपेट करो।
और सही में मेरा दौड़ में पहला नंबर आया, लंबी कूद में मेरा दूसरा नंबर आ गया।
क्या बात है। <laughs> कुछ कर सकता है अब।
तो मुझे लगा कि अरे ये तो अपन कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो तब से फिर मेरा चेंज हो गया और फिर मैं एथलेटिक्स की तरफ खींच के आया।
<laughs> सर, आपको लगता है कि बीइंग अ sports person आपकी ज़िंदगी में बहुत बदलाव आए हैं?
बिल्कुल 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 बदलाव आ गया है।
जी।
आज मुझे जो कुछ भी मिला है मैं sports की बदौलत ही मिला है, परंतु हरदम आ, मैं ये आ, महसूस किया या फिर मुझे इस प्रकार से मेरे ऊपर आ, क्या कहते हैं मोटी भाषा में संस्कार होते रहे कि खेल के साथ साथ पढ़ाई भी किया करो, तब कहीं आपको आगे कुछ मिलेगा।
जी। हम्म। हम्म। राइट। वो तो सही है।
तो वैसे वैसे मुझे कोचेस मिलते गए, वैसे गुरु मिलते गए अलग अलग पड़ाव पे, और फिर आगे हम लोग चलते रहे।
हाँ।
वो स्कूल में जब मेरा नंबर लगा पहली बार, तो वो जो पहली शाबाशी थी मेरे लिए, तो मेरे पापा को भी अच्छा लगा।
हम्म हम्म। हम्म
हालांकि मेरे पापा एन सी सी के ऑफिसर्स थे, उनको बड़ा दौड़ वौड़ का शौक था, वो हमको दौड़ कराने के लिए सुबह लेके जाया करते थे, वो सब चीज़ें थी।
हम्म। अच्छा।
परंतु कंपटीशन में पहला आएगा नहीं लगा था। तो मुझे जितना खुशी होती थी ना, क्योंकि अभी तक मैं पापा को क्या बताता था कि स्कूल के लड़कों ने मुझे पीटा आज, मुझे मारा।
ये नहीं। <laughs> अच्छा।
तो एक दिन तो पापा भी चिढ़ गए थे कि आप क्यों मार खा के आते हो, पीट कर आते हो, या गाँव में होता ही है ना उस प्रकार थोड़ा बहुत मटर गश्ती चलती रहती है।
हाँ, एक्चुअली। हाँ, हाँ।
पर बाद में उसके बाद नहीं हुआ वो सब। जो बच्चे जब मेरा नंबर लगने के तो वो सब मुझे <laughs> रिस्पेक्ट करने लगे, फिर मैं हमारी उनसे दोस्ती भी होगी। और आज तो कभी वो लोग भी मिलते हैं तो वो कहा हम कहा ऐसा फर्क पड़ जाता है।
हाँ। कोई भी मुकाम हासिल करने के लिए, कोई भी चीज़ करने के लिए हर्डल्स ज़िंदगी में हर किसी के आते हैं। आपके हर्डल्स कैसे आए? कौन सी ऐसी सैक्रिफाइसेस थी या कौन सा हार्डेस्ट पल रहा होगा आपकी ज़िंदगी का?
आ, फिर मैं वही बात कर रहा था कि निगेटिव मोटिवेशन का ये तो पड़ाव चले गया।
हाँ, हाँ। हाँ।
फिर हमारे एक स्कूल के टीचर हुआ करते थे, जो हमारे क्लास टीचर भी थे, वो कहते थे कि ये कहीं कुछ नहीं तो कम से कम चेस वेस खेला करेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो चेस में भी थोड़ा सा हमने प्रैक्टिस किया।
हम्म।
फिर आगे जब हम लोग गोंदिया से शिफ्ट होकर नागपुर में आ गए तो यहाँ फिर काफ़ी एक्सपोज मिला।
ओके। हम्म।
तो मेरे पापा चाहते थे, वो खुद एन सी सी में थे, तो चाहते थे कि मैं भी एन सी सी में जाऊँ।
ओके। हम्म
फिर एन सी सी में वही दिक्कत आ गई कि एन सी सी में उस ज़माने में रिपब्लिक डे परेड में जाना रहा आपको, तो आपको दौड़, क्रॉस कंट्री दौड़ जो है कंपलसरी थी।
हम्म हम्म। राइट।
और आप अगर जूनियर में है तो तीन किलोमीटर या सीनियर में पाँच किलोमीटर, उसमें जो अव्वल आते थे उन लोगों को लेके जाया करते थे।
जी। ओके।
कारण यह था कि वो स्टेमिना होना चाहिए राजपथ पर चलने का, उतना किलोमीटर्स उतना सब हमने Bear bearing कैपेसिटी होना चाहिए वगैरह वगैरह करके।
हाँ। राइट। Very true. जी जी
पर मेरा परेड बड़ा अच्छा था, वो जो मार्च पास टर्नआउट्स रहते मेरा बड़ा अच्छा था।
जी। हम्म।
मैं नागपुर से यहाँ पर बेस्ट कैडेट कर कर जो अगला पड़ाव था नांदेड़ में वहाँ गया था।
ओके।
पर वहाँ पर वही मेरा दौड़ उतना खास नहीं था बाकी लोगों की तुलना में, तो मैं काफ़ी पिछड़ा हो गया।
हम्म।
मेरा मैंने पहले दिन मेरा तिरासीवां नंबर अभी मुझे आता है, फिर दूसरे दिन चौरासी, फिर बयासीवां आ गया। तो तीसरे दिन के बाद ना हमको कैंप से निकाल दिया और आप वापस चले जाओ ऐसा करके बोल दिया।
हम्म। राइट। जी।
और मैं एक दूसरी तरफ मेरे पापा सोच रहे थे कि ये अब रिपब्लिक डे परेड जाएगा, आजू बाजू गाँव वालों को बता दिया, दोस्तों को बता दिया कि हालांकि वो पहला पड़ाव था, पर उनको लगता था कि ये इसका परेड वरेड ठीक है तो दौड़ वगैरह भी जम जाएगा, चले जाएगा आगे।
हम्म। राइट। हाँ।
परंतु मुझे सबसे ज़्यादा दुख उस दिन हुआ था जब हमको कैंप से बाहर कर दिया, और मैं बेस्ट कैडेट रहने के बाद भी मुझे बाहर कर दिया, और क्योंकि मुझे क्रॉस कंट्री नहीं, यानी मैं उसमें परफॉर्म नहीं कर पाता था।
हम्म। ओ, हाँ, नहीं कर पाते।
फिर मैं नागपुर आया, नागपुर में जब वापस लौट कर आया तो अविनाश पानतावने जी जो काफ़ी बड़ा नाम है एथलेटिक्स में, इंटरनेशनल कोच है, उनसे मेरा संबंध आया है।
जी। हम्म। यस। हम्म।
फिर उन्होंने बोला कि आप चलो प्रैक्टिस में लग जाओ। फिर मैं प्रैक्टिस करने गया। फिर आगे ऐसा हो गया ग्यारहवीं बारहवीं में कि मैं फिर sports में इन्वॉल्व हो गया और एन सी सी पीछे छूट गया। <laughs> परंतु मेरे को वहाँ से मोटिवेशन मिला और मैं सीरियसली फिर sports या फिर एथलेटिक्स में आ गया।
बहुत सही कहा सर आपने, और मैं भी हमेशा मैं दर्शकों को ऐसे सेक्शंस में ज़रूर कहती हूँ कि इन सेशन से आपको ये सीखना चाहिए कि फेलियर से आपको हारना नहीं है, फेलियर से आपको कुछ सीखने मिलता है। आप ये ध्यान दीजिए कि आप किस वजह से फेल हुए हैं, उस पॉइंट को उठा के आपको आगे बढ़ना चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए। सर, कहीं ना कहीं जब हम किसी चीज़ को अपनाने की कोशिश करते हैं, उस चीज़ में हम कुछ करने की कोशिश करते हैं, हमें हमेशा हमारे लिए कोई आइडल पर्सनालिटीज़ रहती है। आप किन sports पर्सनालिटीज़ को देखते थे और कहते कि नहीं, इनसे इंस्पिरेशन लेनी ज़रूरी है?
आ, नहीं, एक तो था कि हालांकि मैं जब एथलेटिक्स में आया तो एथलेटिक्स का पहला स्टेट का मेडल नागपुर के हिस्ट्री में पहला स्कूल स्टेट का मेडल मुझे ही मिला था, उसके पहले किसी को नहीं था।
हम्म हम्म हाँ, ओके,
और एक मेडल नहीं, तीन मेडल स्टेट चैंपियनशिप में, बेस्ट एथलीट, उसके बाद नेशनल्स में भी दो medal, silver medal, bronze medal, और फिर इस प्रकार से जितने भी मेडल्स मिले एथलेटिक्स में वो नागपुर शहर के पहली बार मिले हुए थे।
अरे वाह, नाइस। जी, हाँ हाँ, हम्म, right, ओके,
इसके पहले मेडल्स हमको नहीं आते थे, बच्चे जाते थे पार्टिसिपेट करके आते थे, पर हम जीत सकते हैं ये मानसिकता तब नहीं थी।
राइट,
पूना, बॉम्बे या फिर सातारा, सांगली, इनसे हम लोग हरदम प्रैक्टिस में तो छोड़ो, मानसिकता से पिछड़ जाते थे।
जी, एक्चुअली यस,
तो वो शायद फिर अब सब सारे चीज़ें का एक इम्पैक्ट पड़ते गया और फिर बाकी लोगों को लगा कि जब इसका नंबर लगता तो हम भी प्रैक्टिस करें।
जी,
और मुझे लगता है बड़े गर्व के साथ ये है कि एथलेटिक्स को नागपुर में मजबूत करने के लिए आ, मैंने आ, मेरा जो परफॉर्मेंस था वो भी बेस देने का प्रयास किया, एज अ एडमिनिस्ट्रेटर भी बेस देने का प्रयास कर रहा हूँ और एज अ मोटिवेटर भी मैं एथलेटिक्स के लिए काफ़ी करता हूँ कि आप बच्चे आगे बढ़ते रहे।
वेरी ट्रू, जी, एक्चुअली आगे बढ़े। और अब तो एक सिनेरियो बदल चुका है, उस ज़माने में और अब ज़माने में बहुत लोग पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं और sports में बहुत ज़्यादा आगे भी। अब तो ऑप्शंस भी इतने सारे हैं, पहले तो ऑप्शंस भी इतने नहीं थे, नाउ तो एक बहुत बड़ी चेन बन चुकी है। सो मैं कहीं ना कहीं बेसिक चीज़ें जानना चाहूँगी कि अगर कोई एथलेटिक्स में जाना चाहता है, एथलीट बनना चाहता है, क्या बेसिक चीज़ें उस पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है?
देखो, हमने हम रिसर्च पढ़ाते थे। मेरा तो पीजी में जो सब्जेक्ट था, मैं पीजी टीचर करके जब था यूनिवर्सिटी में, तो मेरा सब्जेक्ट था रिसर्च मेथोडोलॉजी।
जी, हम्म,
मैं रिसर्च पढ़ाता था बच्चों को।
ओके,
और दूसरी तरफ मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है ट्रेनिंग मेथड्स, मीन्स जो वर्कआउट होता है उसका ट्रेनिंग जो कराते वो चीज़ें, और sports एडमिनिस्ट्रेशन, तीन मेरे पक्के विषय थे।
ओके, हाँ, हम्म, राइट,
तो रिसर्च में हम लोग जब बच्चे ढूंढने का करते हैं तो एंथ्रोपोमेट्री मेजरमेंट के हिसाब से या फिर उनकी बाकी काबिलियत जो है, इंड्योरेंस है, बाकी फिजिकल फिटनेस के कंपोनेंट्स में उनका क्या परफॉर्मेंस है, उसको देख के बच्चे चुनने का सिनेरियो जो प्रगत देश है, यूरोपियन कंट्रीज़ और ऑस्ट्रेलियन और इन सब में है, और वही हम लोग फॉलो करते हैं।
जी, हम्म, हम्म, राइट, जी, राइट, हम्म हम्म, राइट, हम्म, राइट, हम्म,
सिर्फ दो लोग ही फॉलो नहीं करते, एक अफ्रीकन कंट्रीज़ जिनके पास खाने का कुछ नहीं रहता है, परंतु मेडल टैली में देखेंगे तो सबसे कम लागत में ज़्यादा मेडल लेने वाले वही लोग रहते हैं।
Actually yes.
Kenyan, Ethiopian, Nigerian, ये जो लोग हैं जिनके पास खाने के लिए भागना पड़ता है, आ, उनके तुलना में हम लोग बहुत अच्छे हैं हमारे देश में।
हाँ। हम्म।
और हमारे देश में अभी भी यही चल रहा है कि हमारे जो रिसर्चर्स हैं जो अलग अलग इनोवेशन करते हैं sports के अंदर, वो लोग और जो एक्चुअली ग्राउंड पे काम करते हैं कोचेस, इन दोनों का तालमेल अभी भी नहीं है, या फिर इनका ज्ञान इनके पास नहीं आता, इनका ज्ञान इनके पास नहीं जाता, तो ये बीच में गैप है।
जी। हम्म। ओके।
sports science कहता है कि आपका ये पैरामीटर्स ओलंपियन चैंपियन के लिए होना चाहिए, इतना हाइट, इतना वजन, इतना आपका इस प्रकार का बॉडी कंपोजिशन होना चाहिए, ये स्ट्रेंथ होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए।
हाँ। Very true. जी।
दूसरी तरफ कोचेस कहता है कि इतना लोड बेरिंग कैपेसिटी इस एथलीट के अंदर होना चाहिए, ये होना चाहिए।
हम्म।
पर इन सब में हम भूल जाते हैं, ये सब कई लोगों के पास रहता है परंतु सक्सेस नहीं मिल पाती है।
Actually
आज भी हमारे पास ओलंपिक का एथलेटिक्स में सिर्फ एक ही मेडल है, या बाकी भी खेलों की तुलना करें तो बैडमिंटन या फिर चार पांच शूटिंग वगैरह छोड़ दिए, बॉक्सिंग वगैरह छोड़ दिए, तो बाकी जगह पे इतना नहीं है।
very true. हाँ। तो फिर यस।
सबसे लैकुना कौन सा है, सबसे बड़ी बात होती है कोई भी sports के लिए, एथलेटिक्स या कोई भी sports के लिए, आपके अंदर झील होना चाहिए। आप हाइट में पाँच फुट के भी रहे तब भी आप ओलंपिक चैंपियन बन सकते हैं। आप छः फुट की हाइट है फिर भी आप जगह पे ही रहेंगे।
अगर हो।
आप पाँच फुट की हाइट में ओलंपिक चैंपियन बन सकते हैं। मीराबाई चानू इतनी सी दिखने वाली मीराबाई चानू ओलंपिक का मेडल ला सकती है हमारे लिए।
जी। Actually
दीपिका कुमारी वो आर्चरी का मेडल लाती है। मेरी कॉम तीन बच्चे की माँ होने के बाद भी जीत सकती है। तो वो सब यहाँ दिमाग में रहना चाहिए। Physical Strength, बाकी सब, ये सारे पैरामीटर्स, ये मेरे as a physical education educator मुझे लगता है ये सब बात की बातें हैं।
very true.
पहला तो वो जो लड़का है या जो बच्चा है उसके मन में होना चाहिए कि मुझे क्या करना है। और आज मुझे लगता है हमारे देश में सब लोग बोलते हैं कि दुनिया का सबसे यूथफुल देश हमारा है, परंतु वो यूथफुल के क्या दिमाग में ये सब चीज़ें हैं, चाहे sports में या और कोई फील्ड में कुछ करने का, मुझे लगता है वहाँ लैकुना है, इसलिए हमारे मेडल्स कम है।
Very true. Very true sir, आपने बहुत सही बात की कि डिटर्मिनेशन, जील जो है that is very important. सिर्फ sports की बात नहीं करूंगी, हर एक फील्ड की बात करूंगी। और मैं खासकर आप सोचते होंगे कि मैं बार बार इस चीज़ को क्यों दोहराती हूँ। मैं हमारी यंग जनरेशन के लिए ये बात इसीलिए दोहराती हूँ क्योंकि यंग जनरेशन सुन तो लेती है लेकिन उसे अप्लाई नहीं करती, उसे अप्लाई नहीं करती और उसे समझती नहीं है। छोटी छोटी चीज़ों में बहुत जल्दी निराश हो जाती है। तो ये जील और डिटर्मिनेशन आपको बनाए रखना है। एक फेलियर होगा, दो फेलियर होगा, पांच भी होंगे, लेकिन छठवां कहीं ना कहीं थोड़ा सक्सेस तो आपको ज़रूर मिलेगा अगर ये जील और डिटर्मिनेशन आपका बना हुआ है। जैसे आपने कहा कि सर हम बहुत सी चीज़ों में अब भी इतनी फैसिलिटीज़ होने के बाद लैक कर रहे हैं, मेडल्स हमारे पास उतने एज कंपैरिजन नहीं है, क्यों? मतलब ये गैप इतना क्यों, क्या कर किया जा सकता है?
देखो देखो बाकी जो लोग बोलते रहते हैं खास करके sports फील्ड के बारे में कि हमारे देश में ये चीज़ें नहीं है, हमारे देश में ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है, स्टेडियम्स नहीं है या फिर बाकी फैसिलिटीज़ नहीं है।
हम्म। जी।
मैं तो उल्टा कहता हूँ और ये मैं साबित करके दे सकता हूँ as a physical education teacher और एक sports में इतने साल काम किया आदमी करके, कि हमारे देश में जितना फैसिलिटीज़ आज है उतना शायद किसी देश में नहीं है।
हम्म। ओके।
आज यूरोप कंट्रीज़ में या अमेरिकन कंट्रीज़ में ओलंपियन को जितना पैसा मिलता है उससे कई गुना ज़्यादा नीरज चोपड़ा को मिला है।
हम्म।
उस सबसे ज़्यादा पैसा ओलंपिक का मेडल लेने के बाद साइना नेहवाल को मिला है, हमारे सिंधु को मिला है, बाकी और देशों में नहीं मिला।
जी।
ये तो मेडल के बाद की स्थिति है।
नहीं।
मेडल के पहले भी हमारा एक देश है जहाँ इस प्रकार का सेटअप है, तालुका क्रीड़ा संकुल है गवर्नमेंट का, जिला क्रीड़ा संकुल है, फिर विभागीय क्रीड़ा संकुल है, फिर आगे स्टेट लेवल का एक संकुल है।
जी।
तो सब चीज़ें है।
जी।
अब लोगों का एक सोच हो जाता है कि ओलंपिक का स्टैंडर्ड मेरा जिला स्तर के आ, मेरे जिला भी नहीं तालुका में मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ पर वो होना चाहिए, जबकि हम ये नहीं सोचते कि मेरा स्टैंडर्ड क्या है, मैं तो अभी शुरू किया है तो मुझे आगे आगे बढ़ूंगा तो आगे सारी चीज़ें मिलती रहेगी।
जी। वेरी ट्रू। चीज़ रहेगी।
लोग क्या कहते हैं, यानी दो प्रकार के लोग होते हैं, एक तो पेट कम करने के दौड़ने वाले और दूसरा <laughs> पेट भरने को दौड़ने वाले। तो हमको ये पकड़ना पड़ेगा कि जो जिनके अंदर कुछ करने की झील है उनको आप टैप करें और जो सुविधा है वहाँ तक पहुँचा दें।
जी।
अगर हमारे तालुका स्तरीय स्पर्धा है तो तालुका स्तरीय लेवल का ही ग्राउंड रहेगा, परंतु हमारे जो लोग हैं, और ख़ास करके मैं इनको पेरेंट्स को भी ये करना चाहूँगा कि वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा हार गया, इसका मतलब वो ग्राउंड ख़राब था, वो कोच ख़राब था, धूप थी और और कारण सिखाते हैं।
हम्म। राइट।
हम ये नहीं सोचते कि मेरा बच्चा कहाँ कम पड़ा, या उसका कोच, या उस कोच तो समझ जाता है परंतु उसके साथ वाले जो सपोर्ट सिस्टम के लोग हैं वो नहीं समझ पाते।
बिल्कुल सर।
हम थोड़ा सा उनको ज़्यादा प्रोटेक्टिव करके रखते हैं।
बिल्कुल।
इस प्रकार की चीज़ें जो विदेशों में नहीं होती है।
जी। जी।
विदेशों में थोड़ा सा बच्चा बड़ा हो गया कि वो इंडिपेंडेंट हो जाता है, खास करके वो मेंटल टफनेस वगैरह आती है, वो हमारे तरफ नहीं।
Very true. Right.
अभी भी बच्चे थोड़ा पेरेंट्स को रीज़न देते रहते हैं, इस कारण मेरा नंबर नहीं लगा, इस कारण नहीं लगा।
जी।
अभी यूनिवर्सिटी में भी हमारे बच्चे अलग अलग खेलों में जाते रहते, हम उनको पूछते रहते क्या हुआ, तो सारी चीज़ें जब बराबर रहते तेरा नंबर क्यों नहीं लगा, तो वो कुछ भी करते थे। वो पाँच पाँच फुट वाले लड़के थे, तो ओलंपिक्स में तो पाँच फुट का लड़का था, मीराबाई चानू के साथ में तो छः फुट हाइट के भी लोग थे, पर इतनी सी मीराबाई चानू ने मेडल ला लिया।
हम्म।
तो वो तो सोच पे है, सारी चीज़ें झील पे है ऐसा है।
ये तो बिल्कुल सही है सर। एक्चुअली डिटर्मिनेशन तो बहुत ज़रूरी है।
और सुविधाएं सारे हमारे देश में है, इंफ्रास्ट्रक्चर की सुविधाएं जो लगती है वो, पर लोग चाहते हैं मेरे घर के पास ग्राउंड रहे, यानी मैं मेरे बगल में जो एरिना है, जो खुली जगह है, वहाँ पे ग्राउंड बने तब मैं प्रैक्टिस करूँगा, ऐसा है।
जी।
अब कई बार ऐसा होता है, नागपुर में भी कई बच्चे मुझे मिलते हैं एथलेटिक्स के, तो उनके पेरेंट्स के भी फ़ोन आते हैं, अलग अलग तबकों से रहते हैं, तो वो बोलते हैं कि मैंने बोला आप प्रैक्टिस करिए और मानकापुर जाइए या यूनिवर्सिटी ग्राउंड पे आइए या फिर रेशम बाग जाइए। तो उनके रीज़न रहते हैं कि नहीं थोड़ा काफ़ी दूर है घर के पास से।
जी।
तो जब हम शहर के शहर में जा नहीं सकते दस किलोमीटर का डिस्टेंस, तो फिर क्या हम ओलंपिक्स तक पहुंच पाएंगे? ये सारी चीज़ें बड़ी काउंट करती है।
Very true. ये सारी मुझे लगता है कि आज के स्टूडेंट्स, आज की जनरेशन ने जो सच में एथलीट बनना चाहते हैं, उन्होंने उन कहानियों को देखना चाहिए, उन कहानियों को दोहराना चाहिए। अगर हम मिल्खा सिंह की बात करें तो उन्होंने किस तरह से अपनी आ, सारी चीज़ों को हासिल किया, उनके पास क्या था, उन्हों वो तो सिर्फ मुझे लगता है दौड़ते गए दौड़ते गए और दौड़ दौड़ के ही वहाँ तक पहुँचे, उनके पास कुछ नहीं था, उन्होंने चीज़ें हासिल की हैं। आज की जनरेशन कुछ करने से पहले सारी चीज़ें इकट्ठा करने की कोशिश करती है, वो चाहती कि सारी फैसिलिटी, एक एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल है, डिस्कशन का मैटर नहीं है बट ज़रूरी है कहना, क्योंकि बहुत आ, कुछ कुछ छोटी चीज़ें ना बहुत ज़रूरी होती है बोलनी।
बराबर है। <laughs>
हम आज की तारीख में ओबेसिटी के लिए बहुत शिकार हैं, हर किसी को देखा जाता है। तो अगर हम वॉक पे जाना चाहते हैं तो सबसे पहले हम स्पोर्ट्स शूज़ खरीदते हैं, हम ट्रैक पैंट्स खरीदते हैं, हम ट्रैक सूट खरीदते हैं। हम ये नहीं सोचते हैं कि हाँ हम तो चप्पल से भी वॉक कर सकते हैं, बट आज की जनरेशन का थॉट प्रोसेस यही है कि हमारे पास सारी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, इसीलिए ये चीज़ है। सर, कहीं ना कहीं ओलंपिक्स और कॉम्पिटिशन्स की बात की जाए, नेशनल, स्टेट, इंटरनेशनल, पहले के ज़माने में अब के ज़माने में this is a lot of difference. हर चीज़ में फैसिलिटीज़ भी बढ़ी हैं, हर चीज़ में। अगर आप एक तौर पर देखते हैं, क्योंकि आप एक इंटरनेशनल एथलीट रहे हैं, आप किस तरह से देखते हैं इन चेंजेस को, डिफरेंट स्टेजेस को?
नहीं, क्या होता है इसमें आ, इसमें भी लॉन्ग टर्म प्लानिंग और शॉर्ट टर्म प्लानिंग दोनों प्लानिंग लेकर चलना चाहिए।
हम्म। ओके।
अगर हमको इसमें पेरेंट्स का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है मुझे लगता है, पर कंट्रीब्यूशन उनका एक लिमिट तक होना चाहिए।
जी। हम्म। जी।
कोच, पेरेंट्स, बाकी सपोर्ट सिस्टम के लोग, यानी जैसा उनका फिजियोथेरेपिस्ट है, डाइटिशियन है, या फिर बाकी भी और जो लोग रहते हैं साथ वाले, तो इनका मिला के एक एफर्ट्स होता है, कंबाइन एफर्ट्स जो एथलीट के लिए हेल्प करता है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो सपोर्ट सिस्टम आपकी जितनी अच्छी है उतना आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, है ना।
हम्म। Very true, very true.
तो ये सब चीज़ों का एक साथ आना, ये सब जुड़ कर आना, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है।
Very hmm okay.
और अभी जब फैसिलिटीज़ अपने पास है, सारी चीज़ें हैं,
Right. जी
दुनिया के अंदर पहले हम लोग ओलंपिक्स में जब जाते थे तो ये दो चार ओलंपिक्स छोड़ दिए, यानी पिछले समझो दो ओलंपिक्स छोड़ दिए, पर पहले ऐसी परिस्थिति थी कि हम लोग ओलंपिक क्वालिफाई होना यानी बहुत बड़ी बात, सिर्फ ओलंपिक क्वालिफाई होना यानी बहुत बड़ी, हम क्वालिफाई कर लिया यानी हमने बहुत बड़ा कर लिया।
जी जी। वेरी ट्रू। बिल्कुल, बहुत बड़ी बात। हाँ।
पर आज हमारे जितने भी ओलंपिक जा, ओलंपियन जा रहे हैं, यानी हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट का जो प्लानिंग चल रहा है स्पोर्ट्स के लिए लेके, खास करके खेलो इंडिया का स्कीम है, साई के अंदर होने वाला जो उनका एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप है, ये सारी चीज़ें अभी उसके रिजल्ट्स आना चालू हो गए।
जी जी। हम्म। जी
तो आने वाले ओलंपिक्स में हमारे काफ़ी मेडल्स रहेंगे। आज अभी पिछला अगर टो, टोक्यो ओलंपिक हम देखते हैं तो हमारे एथलीट को खूब ज़्यादा मेडल नहीं मिल पाए, परंतु जितने भी इंडियंस थे वो सारे के सारे हमारे भारतीय खिलाड़ी सब के सब पहले आठ या दस नंबर पर थे, यानी दुनिया के आठवें या दसवें नंबर के अंदर सारे के सारे पूरे कॉन्टिजेंट के लोग हैं, एक आध दो पाँच छोड़कर।
जी जी।
तो मुझे लगता है कि ये तो हमारा पहला पड़ाव है, इसके आगे हम लोग फिर अच्छा Perform कर पाएंगे, नेक्स्ट जनरेशन जो आएंगी वो अच्छा कर पाएंगे।
Right.
तो आज दुनिया में हम लोग क्रीड़ा महासत्ता या आ, खेल के अंदर की महासत्ता के रूप में धीरे धीरे ऊपर है।
Ji
एक दिन में तो कोई change नहीं होगा, tremendous change नहीं होगा, परंतु ये हमारा Tokyo Olympics में ये सब दिखा कि हम लोग हार गए, परंतु हम ऐसा दस गोल से हारे, पाँच गोल से हारे, ऐसा नहीं हुआ है।
ji ji step by step process. नहीं,
और जहाँ पे भी हारे नेक टू नेक हारे हैं।
हाँ,
तो हम अभी पहले दुनिया हमारे को सिर्फ इंडिया भारतीय लोग आ गए जिस पार्टिसिपेट करने आए सकते, अब नहीं, हमारी अभी वहाँ दखल लिए जाती है और वो इंडियन के हिसाब से वो अपने स्ट्रेटेजी करते हैं, तो ये फर्क आ गया है।
अब हम, हाँ, very true. Yes yes, I agree sir. Sir हम अपनी यूनिवर्सिटी की बात करेंगे, हम अपने विदर्भ की बात करेंगे। यहाँ पर अब स्टूडेंट्स बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं, sports कोटा में आना चाहते हैं, बहुत सा पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। इनके लिए कौन से कौन से इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं? क्योंकि अब तो एक कोरोना काल था जो जहाँ पर एक रोक सी लग गई। पहले जब देखा जाता था, जब हम स्कूल में थे तब तो काफ़ी इवेंट्स होते थे, काफ़ी पार्टिसिपेशंस होते थे। अब कोरोना काल धीरे धीरे नॉर्मल इस पे आ रहा है, तो अब अगर हम बात करें कि जो लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, यहाँ इन्वॉल्व होना चाहते हैं, उनके लिए किस तरह की फैसिलिटीज़ हैं?
देखो, तीन प्रकार की टूर्नामेंट्स होती है। एक होती है फेडरेशन लेवल की, तो उनका फेडरेशन का अपना एक सेटअप होता है, district, state, national, west zone जो भी है।
okay. ji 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 जी।
एक स्कूल गेम्स होते हैं, वो डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, नेशनल्स वगैरह खेलते हैं।
हाँ।
एक यूनिवर्सिटी गेम्स होते हैं जिसमें इंटर कॉलेज टूर्नामेंट, फिर वेस्ट जोन चैंपियनशिप और फिर national university games.
जी। okay okay.
तो इस प्रकार का रहता है।
जी।
मैं चाहूँगा कि बच्चों ने ये तीन टाइप की ही टूर्नामेंट में हिस्सा ले।
ओके।
और एक जो हम लोग पीछे रहते हैं उसमें ऐसा रहता है कि कई टूर्नामेंट्स इंडिविजुअल टूर्नामेंट्स होती है, कुछ इन्विटेशनल टूर्नामेंट्स होती है, कुछ प्राइज मनी की टूर्नामेंट होती है।
जी। हाँ हाँ। ओके, हाँ।
तो बच्चों को ध्यान में नहीं आता है, कहीं प्राइज मनी आए तो आकर्षित हो जाते हैं और मेन कंपटीशन के पहले वो टूर्नामेंट को खेल लेते हैं और वहीं कहीं इंजरी आ जाती है या वहीं फिर ओवर एग्जॉस्ट हो जाते हैं, फिर अपना परफॉर्म नहीं कर पाते।
हम्म हम्म। एक्चुअली।
तो हमारा एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग हो, उसमें डिसाइडेड हो कि कौन सी टूर्नामेंट्स में हमको आगे करना है और उस टूर्नामेंट्स की तैयारी के हिसाब से आगे आगे बढ़ते जाना है।
ओके। जी। हम्म हम्म हम्म।
बात चली अगर यूनिवर्सिटी की, तो यूनिवर्सिटी में इंटर कॉलेज टूर्नामेंट अभी फिर से कोरोना के बाद शुरू हो चुके हैं, परंतु सभी खेलों के इंटर कॉलेज इस साल नहीं हुए।
हाँ। शुरू। ओके।
कुछ जगह हम लोग सिलेक्शन ट्रायल्स लिए, कुछ जगह इंडिविजुअल गेम्स के इंटर कॉलेज लेकर टीमें हमारी अभी जारी है, तो बच्चे अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
तो पहले तो फैसिलिटीज़ थी और अभी जो फैसिलिटीज़ है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हुई है।
जी। हम्म
यूनिवर्सिटी में एक अच्छा सिंथेटिक ट्रैक अभी बनने जा रहा है, अभी कंप्लीट होगा।
हम्म।
यूनिवर्सिटी का इंडोर स्टेडियम भी आ, आ, उसकी भी कामकाज शुरू होने की कगार पर है।
जी।
यूनिवर्सिटी अपना एक sports science centre शुरू करने जा रहा है, उसके लिए भी तैयारी चल रही है।
Okay. Okay.
सबसे महत्वपूर्ण मैं जो बात करूँगी कहूँगा कि आ, हमारे sports में आने वाले जो बच्चे रहते हैं वो बेसिकली लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास फैमिली से रहते हैं।
Right.
तो जब हम लोग यूनिवर्सिटी में काम करना शुरू किए तो हमारे ध्यान में आ गया कि जो बच्चे होते हैं उनको उन्हें पोटेंशियल काफ़ी होता है, परंतु डाइट भी उतना इम्पोर्टेंट है, Recovery भी उतना इम्पोर्टेंट है।
Hmm. Very true. ज़रूरी है।
तो इसके लिए जो मिडिल क्लास फैमिली के लोग हैं जिनमें टैलेंट है और इकोनॉमिकल कंडीशन के कारण वो आगे नहीं बढ़ पाते, तो ऐसे बच्चों के लिए कुछ किया जाए, ऐसा विषय सामने आया।
हाँ। नहीं बढ़ पाए।
तो उस समय यूनिवर्सिटी के हमारे जो ऑफिसर्स थे उनसे बातचीत हुई, ऑनरेबल वाइस चांसलर साहब ने भी सपोर्ट किया, प्रो वाइस चांसलर रजिस्ट्रार साहब, हमारे मैनेजमेंट काउंसिलर लोगों ने भी हेल्प किया और एक योजना बनी कि अभी अगले साल हमारा यूनिवर्सिटी शताब्दी वर्ष मनाना जा रहा है, तो शताब्दी वर्ष में कुछ अच्छी चीज़ें करें जो लाइफ लॉन्ग बच्चों के काम में आएगी।
ओके। जी, जी। हम्म हम्म जी। क्या बात। जी।
तो तीन चीज़ें तो हम लोग मुख्यतः करने जा रहे हैं।
हम्म।
एक तो सिंथेटिक ट्रैक जो अभी शताब्दी वर्ष में बनकर तैयार हो जाएगा, दूसरा इंडोर स्टेडियम की शुरुआत, तीसरा हमारा sports साइंस सेंटर, और चौथी बात जो एडिशन में मुझे बड़े गर्व होता है बताने के लिए कि पूरी दुनिया में हमारा एक पहला यूनिवर्सिटी है और इंडिया में तो बिल्कुल बड़े गर्व की बात है कि पहला यूनिवर्सिटी की जो हमारे सौ बच्चों को, हमारी यूनिवर्सिटी में जितने पार्टिसिपेट करते बच्चे, उस सौ बच्चों को पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना उनको हम लोग डाइट के लिए खर्चा करने दे रहे हैं।
जी। तैयार हो जाएगा। ओके। जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। क्या बात।
तो ऐसे बने बच्चे चुनेंगे जो नेशनल्स में पहले आठ में है और स्टेट चैम्पियनशिप में पहले छः में है, तो ऐसे जो बच्चे हैं उनको जो बी पी एल वाले हैं या फिर ई बी सी का फॉर्म भरते हैं, ऐसे बच्चों को हम लोग पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना सौ बच्चों को हम लोग स्कॉलरशिप देंगे।
जी। हाँ। जी।
एक बार उसका मेडल लगता है तो तीन साल तक उसको स्कॉलरशिप मिलती रहती है।
जी।
तो प्रति महीना पाँच हज़ार रुपये उसको खूब ज़्यादा हेल्प नहीं, पर थोड़ा बहुत तो हेल्प करेगा ही।
जी। Very true.
तो कैसा ना कि कोई भी एथलीट आगे बढ़ता है तो उसका कंट्रीब्यूशन तो है, परंतु बाकी लोगों का भी उसमें कंट्रीब्यूशन, सोसाइटी का भी कंट्रीब्यूशन आना चाहिए।
हाँ। वो तो है। ज़रूरी है।
लोक सहभाग जिसको हम बोलते हैं, लोक सहभागिता जो बोलते हैं, लोग बोलते हैं सिर्फ ओलंपिक्स में मेडल आना चाहिए, पर जो मेडल लाने के कगार में उसको भी हेल्प करना चाहिए या खुद प्रयास करना चाहिए।
बहुत ज़रूरी। उसके पीछे का, यस। वेरी ट्रू।
इन्वॉल्वमेंट हर एक पर्सन का होना चाहिए, तब ऐसा करके आगे करें।
बिल्कुल सही।
यूनिवर्सिटी अपना जो रोल है वो निभा रहा है, लड़कों को चुनना, बच्चों को चुनना, बेटियों को चुनना, उनको तैयार करने का और उनको ये थोड़ा सा इकोनॉमिकल सपोर्ट देना, और इंफ्रास्ट्रक्चर तो हम कर ही रहे तैयार।
जी। जी। वेरी जी।
तो एक अच्छा सेटअप हम लोग करने का प्रयास करें, खास करके ग्रास रूट लेवल का।
जी। अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एसोसिएशन, एथलेटिक एसोसिएशन की बात करें तो यहाँ से क्या-क्या फैसिलिटीज़ बच्चों को मिलती हैं?
नहीं, नागपुर डिस्ट्रिक्ट एथलेटिक एसोसिएशन में एक मानकापुर में सिंथेटिक ट्रैक है, यह बड़ा सबसे बड़ा प्लस पॉइंट, क्योंकि जितने नेशनल्स और इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स होते हैं वो सब सिंथेटिक ट्रैक पे होते हैं, तो वो बड़े सबसे बड़ी बात है।
हाँ। जी, ये तो है। जी। जी। जी।
दूसरा हमारा वेदर कंडीशन जो है नागपुर का, यह वेदर कंडीशन केनियन, इथोपिया जो लॉन्ग डिस्टेंस रेसेस में डोमिनेट्स करते हैं एथलेटिक्स में, उनसे मिलता जुलता है।
हाँ। जी। हम्म। ओके।
उनका इकोनॉमिकल कंडीशन और हमारा इकोनॉमिकल कंडीशन की अगर तुलना करें तो हम उनसे बेटर है, उन लोगों से।
हाँ।
अब रही बात वही झील की, उसमें थोड़ा कम कम पड़े कि पर हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
जी। वो तो
अभी हमारे जो बच्चे हैं वो एशियन लेवल तक, एशिया तक मेडल लाने के कगार पे है।
जी। है।
तो दो चार नाम, एक राजीव बालकृष्णन जो नागपुर का ही बच्चा, आदरणीय पांतान सर ने उनको तैयार किया था, वह ओलंपिक्स में गया था।
हम्म।
नागपुर का बच्चा ओलंपिक्स में पंद्रह साल पहले जा सकता है, इसका मतलब बाकी भी लोग जा सकते हैं।
जा सकते हैं।
आ, मैं स्वयं इंटरनेशनल था, पहला फर्स्ट इंटरनेशनल। उसके बाद हमारी रोहिणी और मोनिका राउत ट्विन सिस्टर थी, उन्होंने एशियन क्रॉस कंट्री में दोनों बहनों ने गोल्ड और सिल्वर मिलाया था। फिर एक अपर्णा भोयर नाम की हमारे एथलीट जो आज रेलवे में ऑफिसर के रूप में काम करती है, उसने साउथ एशियन गेम्स में मेडल्स लाया था, ब्रॉन्ज मेडल लाया था।
हम्म। जी। जी।
तो हम मेडल ला सकते हैं, ये हमारे पास उदाहरण है कि हम लोग मेडल ला सकते हैं इंटरनेशनली, नागपुर के बच्चे।
हम्म। Right.
और हमारा कंडीशन और जो मेडल लाने वाले ओलंपिक्स में जो मेडल लाते हैं उनका भौगोलिक परिस्थिति, आर्थिक परिस्थिति तकरीबन बराबरी के है।
Right.
तो सिर्फ ऐसा है कि हमने अभी प्रयास करना चाहिए, प्रयास में हम थोड़ा कम पड़ते हैं ऐसा मुझे लगता है।
Very true. Very.
और Nagpur district athletic association हम लोग फोकस कर रहे हैं कि आ, हमारे बच्चे इंटरनेशनली जाए और इंटरनेशनल जाने के बाद मेडल लाने के लाने तक पहुंचे, साथ साथ में उनको आने मेडल लाने के बाद फिर आगे जॉब्स और बाकी भी जो चीज़ें उस टाइप में भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
Ji. Ji. हम्म।
जो बच्चे गरीब है उनको प्राइवेट स्पॉन्सरशिप या फिर वो भी लाने का हम लोग प्रयास करें, कुछ लोगों को मिला है उसके लिए भी हम लोग प्रयास करते हैं।
जी। जी।
सिर्फ नागपुर डिस्ट्रिक्ट पर अभी तक जो रिजल्ट दे चुका है वो रनिंग इवेंट्स में दे चुका है, थ्रोइंग और जंपिंग इवेंट्स में आज भी हम पीछे हैं, इवन स्टेट लेवल में भी पीछे।
जी। ओके। ओके। अच्छा।
एक आध दो मेडल मिल जाते हैं कभी कभार, वो एथलीट रहता है उनका इंडिविजुअल एफर्ट्स रहते हैं, परंतु ऐसे लगातार हम लोग मेडल नहीं ले पा रहे।
जी। हम्म। ओके।
तो उन चीज़ों पे हम लोग अभी हम काम करना शुरू करें। उसके लिए हमारे पास कोचेस नहीं थे, पर अभी हमने कुछ कोचेस जो इसमें इंटरेस्टेड है उनको एन I S जो हमारा ट्रेनिंग होता है तो वो सर्टिफिकेट कोर्स के लिए हमने उनको भेजा है। तो अभी वो बच्चे सब कोच करके तैयार हो गए हैं, वो अभी उस साइड में भी प्रैक्टिस करेंगे।
ओके। ओके। ये बहुत ज़रूरी सर, यहाँ एक ज़रूर बात कहना चाहूँगी कि sports हर किसी बहुत लोगों का पैशन होता है। sports में आना, मेडल जीतना एक एक अलग जुनून होता है। जब हमें मेडल मिलता है तो वो जुनून और वो खुशी अलग होती है। लेकिन अ, कई लोगों को देखा गया है कि sports में इतने मेडल्स हासिल करने के बाद उनकी जो बाकी की लाइफ है वो बहुत प्रॉब्लमेटिक में या फिर जॉब नहीं मिल पाई है, ये बहुत चीज़ होती है। तो ये कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा मोरल डाउन कर देती है। इस पर आपका क्या टेक है?
नहीं, मुझे लगता है कि हम कोई भी चीज़ करते, चाहे पढ़ाई करें या खेले, हमारे पास ना सेकंड ऑप्शन थर्ड ऑप्शन होना ही चाहिए, वो हम नहीं करते हैं, यानी इस डायरेक्शन में सोचे नहीं जाते या फिर हमको स्कूलों के पढ़ाई में सिखाया नहीं जाता है।
जी। होना चाहिए। Yes, बिल्कुल, वेरी ट्रू।
हम लोग एक बार जीतना है, हारने के बाद क्या करना है समझ में नहीं आता है, तो दूसरा डिपेंड हो जाते हैं।
एक्चुअली हम डिपेंड हो जाते हैं। हाँ
तो दूसरा क्या कहते हैं हमारा ऑप्शन ना तीसरा ऑप्शन हमारे पास होना चाहिए, है ना।
जी, ऑप्शन एक्चुअली
समझो मेरे को एथलेटिक्स में परफॉर्मेंस नहीं अच्छा हो रहा है तो शायद हो सकता है मैं दूसरे खेल के खेल के लिए बनाऊँ, तो अगर लगता है तो हम लोग उधर भी ट्राई करके देखना चाहिए।
जी जी, वेरी ट्रू। जी
तीसरा कि हमने ये भी सोचना चाहिए कि मैं sports करूंगा, ज़्यादा खूब ज़्यादा इमोशनल नहीं, प्रैक्टिकल भी होना चाहिए।
हाँ, very true sir.
Emotion से तो आप परफॉर्मेंस के लिए मेंटली तैयार हो जाएंगे, परंतु प्रैक्टिकली भी हमने सोचना चाहिए कि मेरा sports का करियर अगर पाँच साल का, दस साल का, लंबा से लंबा दस साल पकड़ लिए, है ना, दस साल का है तो दस साल के बाद मेरा क्या, दस साल के बाद मैं कहाँ पर रहूँगा, sports में यहाँ तक मुझे जाना है तो मैं यहाँ पहुँचूंगा, पर उसके बाद क्या, है ना।
Yes जी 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 जी, वेरी ट्रू,
तो उसके साथ दूसरा भी हमारा पैरेलल तैयारी होना चाहिए।
very
आज मैं जब भी आपको बताया था कि हमारे देश में जितनी सुविधा है और देशों में उतना नहीं है।
जी नहीं है।
आज गवर्नमेंट की जॉब में फाइव परसेंट रिजर्वेशन एथलीट के लिए है। इवन जो इंटरनेशनल मेडलिस्ट है, एशियाड के, ओलंपिक्स के जो मेडलिस्ट है, उनको डायरेक्ट क्लास वन की जॉब मिल रही है।
हम्म
आप सभी ने उदाहरण देखे, उनको डायरेक्ट प्रमोशन या डायरेक्ट उनको क्लास वन की जॉब मिलती है, परंतु उसके साथ साथ उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी होना चाहिए। उसके साथ साथ आपका इंटरव्यू फेस करने का तरीका या वो जॉब के लिए लगने वाली जो रिक्वायरमेंट है, पर्सनालिटी की रिक्वायरमेंट है, एजुकेशनल रिक्वायरमेंट है, वो सारी चीज़ें आप में आना ही चाहिए।
ये कैपेबिलिटीज बहुत।
अगर आप बोलते हैं कि मैं दूसरों से अलग हूँ इसलिए स्पोर्ट्समैन हूँ, पर दूसरों से अलग यानी सिर्फ खेल के लिए, बाकी जगहों में जब हम लोग खेल छोड़ देंगे या खेल के बाद किया या हम लोग को वहाँ सक्सेस नहीं मिला तो दूसरी जगह हम लोग आगे बढ़ना चाहिए।
ओके जी,
तो इसलिए खेल, पढ़ाई, हॉबीज़ जो अपने आप को डेवलप करती है, पर्सनालिटी को डेवलप करती है, ये सारी चीज़ें आपने साथ साथ में करते रहना है।
वेरी ट्रू।
लोग क्या बोलते हैं कि मैं खेल खिलाड़ी हूँ, थक गया, मुझे नींद आनी, ऐसा नहीं होगा। आप खिलाड़ी है तो आप मैदान के ऊपर है, आपको उतनी शाबाशी मिलेंगी, पर आपको अगर क्लासरूम में भी शाबाशी चाहिए तो आपको पढ़ना पड़ेगा।
जी, वेरी ट्रू,
पर आप बोलेंगे कि मैं थक गया था अभी पढ़ूँ कैसा, तो आपको महान बनना है तो आपको ही पेन लेना पड़ेगा।
very
लोग क्या चाहते हैं, हमारे खास करके बच्चे, यूथ जो है, उनको बड़ा बनना होता है, पर उनको जो पेन है, वो दिक्कत है, वो फेस नहीं कर पाते।
yes, वो नहीं।
और प्लानिंग होना, इमोशन में बह के मैं ये कर दी कर दूंगा, ओलंपिक्स में मेडल ले लूंगा, पर हमारा स्टेट का टाइमिंग क्या है, हमारा नेशनल्स का टाइमिंग क्या है, अपने आप को पता चलता है ना कि मैं किस स्टेज में हूँ, तो उस समय दूसरे ऑप्शंस की तरफ हमने ढूंढते रहना चाहिए, अपने करियर के एंगल से भी खुद को प्रिपेयर करते रहना चाहिए।
राइट।
तो मुझे लगता है कभी कभी बच्चे समझ नहीं पाते, पर पेरेंट्स या उनके सपोर्ट सिस्टम के जो लोग हैं, कोचेस हैं, उन्होंने इस बात से बच्चों को अवगत कराना चाहिए।
सर सॉरी बट आप एक स्पोर्ट एडुकेटर हैं आप, खुद एक एसोसिएशन के डायरेक्टर हैं, ऐसे कई sports पर्सन हैं, ऐसे कई मेडल अचीवर्स हैं जो गवर्नमेंट से दरख्वास्त, क्योंकि वहाँ पर प्रोटोकॉल में उनको जॉब का मस्ट है, उनको अवेलेबल होती है, उनको मिलनी चाहिए, बट कई साल लग जाते हैं और उनकी एज ग्रुप जो है वो वहाँ ख़त्म हो जाती है और फिर उन्हें एक ऐसी ज़िंदगी जीने पर मजबूर होना पड़ता है। तो ये जो सिचुएशन ये ऐसी क्यों आ जाती है?
नहीं, वही ना मैंने बताया कि बच्चों को चाह सब बच्चे चाहते कि मुझे सेंट्रल एक्साइज में जॉब मिले, मेरे को इनकम टैक्स में जॉब मिले, आ, मुझे आ, और भी ओ एन जी सी में जॉब मिले, इस प्रकार का चाहते, परंतु वहाँ नहीं मिला तो क्या दूसरा ऑप्शन तैयार होना चाहिए।
हाँ। जी जी जी।
आप जिस पीरियड में जॉब के लिए सर्च कर रहे हो उस पीरियड में उस डिपार्टमेंट की वैकेंसी भी तो होना चाहिए, है ना।
हम्म। ओके।
उस उस समय उस डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट होना चाहिए, क्योंकि जॉब लगना है तो रिटायरमेंट्स, नई आ, क्या कहते हैं उसको, पोस्ट क्रिएट होना, ये भी सारी चीज़ें हैं। तो इस चीज़ों में आप जिस दौर में आ, उस आ, के लिए मजबूत है, तैयार है, तो उस समय ये भी चीज़ें मायने होती है।
राइट। जी
तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि दूसरा तीसरा ऑप्शन हमारे पास होना चाहिए। अगर हमको जॉब नहीं मिलती है तो दूसरा भी, सिर्फ जॉब मिल नहीं मिला इसलिए सारा खत्म नहीं हुआ।
जी जी
आज हम लोग अच्छा कारपोरेट सेक्टर में काम सकते हैं, अपना खुद का कंपनी हो सकता है।
जी।
मेरे कुछ दोस्त है, कुछ ओलंपियंस है, वो जॉब नहीं कर रहे, हालांकि उनको आ, मिल सकता है, परंतु वो कोचिंग भी नहीं करते।
राइट
खुद का कंपनी निकाला, छोटा मोटा काम करके आज उनका बड़ा नाम है।
राइट।
स्पोर्ट्स गुड में हम लोग कुछ कर सकते हैं, स्पोर्ट्स साइंस की अलग अलग फैकल्टीज है उसमें काम कर सकते हैं, स्पोर्ट्स एनालिसिस में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी सब लोगों को लगती है, उसमें काम कर सकते हैं।
जी जी
स्पोर्ट्स क्या कहते हैं उसको, आ, हमारे जो हमारे स्पोर्ट्स टीचर होते हैं, कॉलेजेस में प्रोफेसर्स लगते हैं, इन सभी चीज़ों में हम लोग जा सकते हैं, है ना।
जी जी। Very true.
आज मैं जिस प्रोफेशन में हूँ, है ना, तो मैं मैं भी जब खेलता था मुझे कुछ इंजरी के कारण छोड़ देना पड़ा, स्पोर्ट्स मुझे छोड़ देना पड़ा।
हम एक हाँ। यस। हाँ। अच्छा।
जबकि मैं इस समय में स्पोर्ट्स छोड़ा, मुझे मेरा एक ब्लड क्लॉटिंग हो गया आर्च में, पैर में, तो मेरा फ्लैट फुट हो गया एक साइड में बड़ा।
ओके।
मैं नेशनल कैंप में था और मैं जबकि मैं नेशनल का बेस्ट टाइमिंग भी दिया था, सारी चीज़ें थी, मेडल्स थे, सब थे, परंतु एकदम से ज़मीन से नीचे आ गया, मैं आसमान से नीचे आ गया।
हम्म।
पर मेरे पास दूसरा ऑप्शन तैयार था, है ना।
यस।
तो मैं फिर B P Ed M P Ed करके किया। आज मैं जिस जॉब में करता हूँ, मेरे जितने भी साथी जो स्पोर्ट्स कोटा में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में रिक्रूटमेंट में लगे हैं या प्रमोशंस करके आए, आज उन सभी से सबसे ज़्यादा सैलरी हमारी है, क्योंकि हमने एजुकेशन भी साथ साथ में रखा और हमने सेकंड ऑप्शन चुना।
Very true. जी।
आज कॉलेजेस में जो प्रोफेसर्स को या टीचर को जॉब मिलता है पैसा, शायद मुझे लगता है कि उतना पैसा और फील्ड में नहीं है। तो ऐसे जो फील्ड है इसको हम देखते नहीं है।
Very true.
हम क्या सोचते हैं कि मैं फौज में जाऊंगा, ओ एन जी सी में जाऊंगा, पुलिस में जाऊंगा या फिर एयर एयरलाइंस में जाऊंगा, अगर उसमें नहीं मिला जॉब तो फिर चूंकि यानी सब खत्म हो गया, ऐसा नहीं है, सारा कुछ खत्म नहीं होता, बाकी ऑप्शंस रहते हैं।
देखते हैं। जी जी
हमारे कई एथलीट है जो अलग अलग क्षेत्रों में काम कर रहे हैं, उसमें काम कर सकते हैं।
सक्सेस इन एथलेटिक्स, इसे किस तरह डिफाइन करेंगे आप?
कंटिन्यूटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी मैं किसी ने मुझे पूछा कि सक्सेस का मंत्र क्या है, तो कई जगहों पे हम जाते हैं, बच्चों से बात करते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है बच्चों में रहना, तो मैं उनको कहता हूँ एक ही मंत्र है, लगे रहो, बस लगे रहो, जो भी जो भी आप करना चाहते हैं उसमें लगे रहो। और पहले सोचो कि ये मेरे लायक काम है क्या। मेरा दोस्त अगर सौ मीटर की दौड़ करता है तो मैं भी सौ मीटर की दौड़ में आऊँगा, ऐसा नहीं।
ज़रूर।
मेरा फिजिकल स्टैंडर्ड क्या है, मेरा उसमें स्ट्रेंथ है या नहीं है, ये सारी चीज़ें चलना चाहिए।
राइट।
सक्सेस मिलेगा पर वही डायरेक्शन से मिलेगा ऐसा नहीं। और आप जैसा मेहनत कर रहे हैं वैसा दुनिया में मेहनत करने वाले कई लोग हैं, तो कंपटीशन से घबराना नहीं है।
जी।
हम लोग क्या करते हैं कि अपना एक वो सुरक्षा कवच बना लेते हैं, वो सुरक्षा कवच में रहना चाहते हैं, ऐसा है।
एक एक हाँ, एक्चुअली एक्चुअली जी।
तो मैंने कई बच्चों से पूछता हूँ, मैं दो क्वेश्चंस पूछता हूँ, तू आप क्या कर रहे हो, तो वो बोलता है कि मैं ये कर रहा हूँ। मतलब कितना घंटा सोता है, तो बोलते हैं आठ घंटा सोता हूँ। मैं मन में सोचता हूँ इसका कुछ नहीं होने वाला, पर जो बोलते हैं ना बच्चे मैं पाँच घंटा सोता हूँ, चार घंटा सोता हूँ, तो तो सपने तो ऐसे होना चाहिए कि जो आपको सोने ना दे, है ना।
हाँ।
तो लड़के सोते हैं आठ घंटा तो क्या करेंगे, क्या करेगा वो, तो आठ घंटा सोतेगा, फिर दिन भर का उसका दिनचर दिनचर्या में हमारे होना चाहिए कि मैं इतना घंटा sports खेलूंगा, इतना घंटा मैं रिकवरी करूंगा, इतना पढ़ाई करूंगा, कॉलेज में जाऊंगा, इसके साथ मैं हॉबी भी करूंगा, और मेरा पर्सनैलिटी में क्या क्या लाकुना है।
वेरी ट्रू। वो लाइफस्टाइल ही ऐसी बना रखी है। जी। डेडिकेशन ज़रूरी है। Very true. जी। Yes yes.
अगर मुझे कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब करना है या फिर मुझे ओ एन जी सी में जॉब करना है तो मुझे इंग्लिश आनी ही है।
जी जी। Very true.
ग्रामीण तबके के बच्चे हम लोग, मैं भी मराठी मीडियम में पढ़ा हूँ जिला परिषद में, पर मुझे नहीं आती तो आप क्लास लगाइए और कुछ चीज़ें करिए।
जी।
इस प्रकार से हम लोग खुद को डेवलप करते रहना चाहिए।
Very true. So lastly, जो जनरेशन है आज की, जो यंग जनरेशन है, जो स्टूडेंट्स हैं, वो अगर एथलीट बनना चाहते हैं, एथलेटिक्स में कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए आप एक क्या मैसेज देंगे?
नहीं, उन्होंने सीरियसली प्लान करे, और प्लान यानी पहले तो उसके माँ बाप, बच्चा और उसका कोच, और जिसकी बात वो बच्चा मानता है, मौसी रहे, एक अंकल रहे या कोई भी उसका आदमी होता है जिसकी वो बात मानता है, ऐसे सपोर्ट सिस्टम वाले लोग बैठे एक जगह, प्लान करें कि हमको पाँच साल में यहाँ तक पहुँचना है और उसके लिए क्या क्या आगे जाना है, उसमें ये भी पकड़े कि क्या क्या हमको ऑब्स्टिकल आ सकते हैं, उसको कैसे ओवरकम करें, ये सब प्लान करके हमको करना पड़ेगा।
Very true. Very
नहीं तो फिर हम लोग अंधेरे में भागते रहे, इस प्रकार का नहीं होना चाहिए कि आया कंपटीशन दौड़ लिए, आया कंपटीशन कर लिए, ऐसा नहीं कि साल भर में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, इतना घंटा प्रैक्टिस करेंगे, इतना घंटा पढ़ाई करेंगे, इतना घंटा रिकवरी करेंगे, और मेरे बच्चे में क्या क्या कमियां है उसको कैसा हम लोग ओवरकम करेंगे और आगे आगे बढ़ते जाएंगे।
very true.
ऐसा अगर प्लानिंग करेंगे ना, प्लान करना चाहिए आपको।
Right.
हम लोग क्या करते हैं कि बच्चों को पहले ग्राउंड पे भेज देते हैं और उसको बोलते डायरेक्ट ओलंपिक्स में जा, ऐसा नहीं हो सकता है। तो हमको पहले प्लान करना पड़ेगा कि पहला हमको School का मेडल, फिर यूनिवर्सिटी का मेडल, फिर junior national, फिर सीनियर नेशनल, इस प्रकार से आगे आगे बढ़ना है।
Actually. Ji
तो उतना प्लान करके अगर हमने sports करें ना, जैसा पढ़ाई का प्लानिंग होता है, ये जो बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट होती है जो ट्यूशन्स लेती है, उनका एक प्लान होता है कि वो इस प्लान में आप पढ़ाई करिए तो इस प्रकार का सक्सेस मिलेगा।
ji. Very true. हम्म सिलेबस रहता है। हम्म हाँ, yes,
वैसा ही प्लान sports में होना चाहिए, तब Success मिलेगा।
very true. Thank you so much Sharad sir, आपकी सारी छोटी छोटी बातें उन यंगस्टर्स को ज़रूर काम आएगी जो सच में सच में एक एथलीट बनना चाहते हैं, सच में एक sports पर्सन बनना चाहते हैं। जैसे कि शरद सर ने कहा, शरद सर डायरेक्टर हैं नागपुर यूनिवर्सिटी के sports and physical education के और जॉइंट सेक्रेटरी भी हैं एथलीट एसोसिएशन के, Nagpur district Olympic athlete association के। और जैसे कि शरद सर ने कहा कि लगे रहो, तो मैं भी यही कहूँगी कि बस लगे रहो, जो भी करना है उसमें लगे रहो। वो गाना आपने सुना होगा कि give me some sunshine, give me some rain, give me another chance, I want to grow up once again. तो एक चांस तो आपको भी बनता है, एक फेलियर, दो फेलियर, तीन फेलियर, लगे तो रहिए, देखिएगा सक्सेस ज़रूर मिलेगा। अगर आप लगे रहेंगे, अगर आपका डिटर्मिनेशन बना रहेगा, अगर आप पैशन बना रहेगा, तो फिर आपको कोई नहीं तोड़ सकता। आसपास जो बातें हो रही है, जो नेगेटिव वाइब्स हैं, उसे बस डिस्ट्रैक्ट होने की कोशिश ना करें। लगे रहिए, खुश रहिए, बिंदास रहिए। मिलेंगे किसी और किसी और शख्सियत के साथ, किसी और स्पेशल पर्सनालिटी के साथ। तब तक ले दीजिएगा इजाज़त। देखते रहिए VKB news. नमस्कार।